नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कन्या राशि वालों, शुक्र का राशि परिवर्तन होने जा रहा है। शुक्र अभी तक कन्या राशि में थे, अब वो 18 सितंबर को तुला राशि में अपने ही घर आ रहे हैं और यहाँ पर 13 अक्टूबर तक रहेंगे। तो 18 तारीख की रात और यहाँ से 13 अक्टूबर तक जब शुक्र तुला राशि में रहेंगे तो मालव्य नामक राजयोग बनेगा और इस राजयोग का प्रभाव लाइफ पर बहुत खूबसूरत तरीके से पड़ता है। लेकिन आपकी कुंडली में बना हो तो सोने पे सुहागा। तो ये जो करीब तेईस चौबीस दिन का समय है, ये ऐसा समय है जो आपको ऊंचाइयां देगा। आखिर क्या मिलेगा और किन चीज़ों से परहेज करना है, ये हम जानेंगे। देखिए, शुक्र का तुला राशि में आना सर्वश्रेष्ठ माना गया है क्योंकि बहुत शुभ फल देते हैं। 18 सितंबर को लगभग 2 बजे प्रवेश करेंगे तुला राशि में और 13 अक्टूबर तक रहेंगे तो बहुत शुभ फल देंगे। प्रेम बरसाएंगे, लक्ष्मी बरसाएंगे, खूबसूरती के कारक, भोग विलास के कारक। तुला राशि में जब शुक्र आते हैं तो शुभ फलों की वर्षा करते हैं। कन्या राशि में रहकर नीच के होकर शुक्र केतु के साथ थे तो पारिवारिक खुशियों में ग्रहण लगाए हुए थे, मान सम्मान में भी ग्रहण था। और जैसे ही नीच राशि को छोड़कर वो अपनी ही राशि में आएंगे, मालव्य नामक राजयोग बनाएंगे, तब यहाँ पर, क्योंकि देखिए शुक्र के ऊपर किसी अन्य ग्रह की दृष्टि, शुक्र का अपना जो फल है खुलकर दे पाएंगे, दृष्टि नहीं है। कन्या राशि, शुक्र आपके लिए धन भाव में आ रहे हैं। अपनी नीचता छोड़ के अभी तक वो आपके ही राशि में थे और केतु के साथ थे, तो केतु के साथ शुक्र जब बैठे थे तो बहुत अच्छे फल नहीं दे पा रहे थे। लेकिन अब जब वो तुला राशि में अपने ही घर जाएंगे, आपके धन भाव में आएंगे, और शुक्र खुद तो धन, वैभव, विलासिता के कारक ग्रह हैं, देने वाले ग्रह हैं, तो आपकी लाइफ में लग्जरी चीज़ों को बढ़ाएंगे। कैसे, तमाम बातें जारी है, वीडियो के अंत तक बने रहिए। और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। देखिए, धन स्थान जो कुटुंब का स्थान है, द्वितीय भाव, और जैसे ही शुक्र यहाँ आएंगे, एक तो यहाँ पर वो अकेले हैं और शुक्र का किसी के साथ कोई युति भी नहीं होगी और ना ही कोई दृष्टि संबंध बनेगा। इसका मतलब ये हुआ कि शुक्र तुला राशि में 13 अक्टूबर तक सिंगल रहेंगे और आप पर कृपा एकदम पूरी तरह से दिल खोलकर बारिश करेंगे।
क्योंकि यहाँ पर किसी का दखल अंदाजी नहीं होगा। तो ऐसे में जब वो तुला राशि में बैठेंगे तो यहाँ पर मालव्य नामक राजयोग बनाएंगे, धन लक्ष्मी का सुख तो देंगे, सौभाग्य बढ़ाएंगे, भोग विलासिता के कारक ग्रह हैं। और आपके लाइफ में क्या-क्या प्राप्त होगा, देखिए जब कन्या राशि में शुक्र थे केतु के साथ, तब यहाँ पर परेशानियां बढ़ी हुई, मान सम्मान को ठेस लग रही थी, मन में सुख शांति खो सी गई थी, सम्मान खोया सा था, मन बुझा बुझा सा लग रहा था, धन खर्चे बढ़े हुए थे, मुश्किलें ज़्यादा थी। लेकिन जैसे ही शुक्र आएंगे तुला राशि में, तब यहाँ से क्या मिलेगा, देखिए एक तो धन वृद्धि होगा, आर्थिक स्थिति पहले से बढ़िया होगी, नौकरी करते हैं तो सैलरी बढ़ेगी, व्यापार में मुनाफा होगा, उधार दिया पैसा आएगा, पुरानी अगर रुका हुआ कहीं पर पैसा है तो वो भी वापस मिलेगा, मान सम्मान बढ़ेगा। द्वितीय भाव कुटुंब का भी भाव है तो अपनों का साथ मिलेगा, प्रेमपूर्ण वातावरण घर का रहेगा, खुशियां आएंगी, इनकम बढ़ेगा, जमीन जायदाद का लाभ करवाएंगे शुक्र, और आपके अंदर जो काबिलियत है उसके दम पर आप सफलता सरलता से प्राप्त करेंगे। इस पीरियड में अच्छा खाएंगे पिएंगे, उत्तम भोजन का आनंद लेंगे। और दाम्पत्य जीवन की बात करें तो शुक्र यहाँ पर विवाह के कारक भी हैं, तो इस समय हो सकता है आप अविवाहित हैं तो आपका विवाह तय हो जाए। हालांकि धन वृद्धि योग भी बनेंगे, तो अगर कर्ज में फंसे थे तो आसानी से कर्ज मुक्त हो जाएंगे। जो विद्यार्थी हैं पढ़ाई लिखाई में आपकी रुचि बढ़ेगी, मेहनत कीजिएगा उसका फल मिलेगा, छोटे भाई बहन का सपोर्ट मिलेगा, यात्रा वगैरह के योग है, स्थान परिवर्तन हो सकता है, कोई कॉन्टैक्ट मिल सकता है, पैतृक संपत्ति प्रॉपर्टी का लाभ मिलेगा, लग्जरी लाइफ पर खर्च करेंगे लेकिन धन भी आ रहा है। और इस समय द्वितीय में है तो यहाँ पर विवाह योग बन रहे हैं, खासकर पार्टनरशिप में काम करते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापारी हैं तो यहाँ जरूर सफलता प्राप्त होगी आपको। कोर्ट कचहरी के मामलों में चीज़ें आपके पक्ष में आएगी। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। ओम सुं शुक्राय नमः। भोर के समय या रात में सोने के पहले पांच बार जप जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।